लोग कहते हैं वस मीठी वानी बोलो लेकिन मैं कहता हूं भीया केवल मीठी वानी से काम नहीं चलेगा यदि मीठी वानी बोलने से और हाथ जोडने से यदि काम चलता तो वो प्रेम का पुजारी कृष्ण जो बंसी हो जाता था कभी सुदर्सन नहीं उठाता हमाराज कभी शुदर समय एसी वाणी बोली कैसी मन का पाखो और निकुंसी तल करें और आप उसी पेल हो अब इसका लोग अर्थ अलगी समझ लेते हैं लोग कहते हैं वोली मीठा मीठा बोलो ना ना इसका अर्थ क्या है ऐसी वाणी बोलिए मन का आपाक हो यानिकि ऐसा ऐसे सब्द बोलिए कि सामने वाले का हिर्दय कंपाइमान हो जाए ब्याकुल हो जाए वो उसके सारे भ्रम दूर हो जाए मन का आपा खोए आपा अपना खोदे सारे भ्रम उसके दूर हो जाए सारी संकाओं का समाधान हो जाए सारी अज्ञानता दूर हो जाए सांती कब मिलती है मुझे बताओ क्या मेठी सब्द सुनने से सांती मिलती है नहीं मेठी सब्द सुनने से कुछ देर के लिए सुख जरूर मिल सकता है सांती नहीं सीतलता नह जब हमें ज्ञान की प्राप्ति हो जाएगी जब हमें धेर की प्राप्ति हो जाएगी जब हमें सयम की प्राप्ति हो जाएगी तब हमें अपार सांथी की प्राप्ति भी हो जाएगी और आपके भी मन को सांती मिलेगी कि चलो मैंने एक विक्ती को तो सुद्ध ग्यान दिया।